डियर फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि UP anganwadi को जो आपकी भर्ती होने जा रही है, भर्ती प्रक्रिया पूरी तरीके से मेरिट के आधार पर होना है और ये जो मेरिट होगी आपकी इंटर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, अगर आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट है तो वहाँ तक की मेरिट बनाई जाएगी। आज हम जानेंगे कि anganwadi में जो merit list बनेगी उसमें गुणांक आप कैसे अपना निकाल सकते हैं। जैसे मान लिया आपके पास में साठ परसेंट हाई स्कूल में मार्क हैं, इंटर में आपके साठ परसेंट है, पचास परसेंट है, तो आपका गुणांक मेरिट कितनी बनेगी। जैसा कि इसमें गुणांक मेरिट के अनुसार ही merit list बनाई जाएगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। आज merit लिस्ट कैसे बनाएंगे, अपनी खुद की merit लिस्ट आप देख सकते हैं, अपने आप कैलकुलेट कर सकते हैं। यदि पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, कि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मिलता रहे। सबसे पहले हम देखेंगे इसकी जो नोटिफिकेशन है, जैसा कि आपके मार्क्स हाई स्कूल में अगर 45% हैं, 65% है या 65 है या 70 है या 80 90, आप देख सकते हैं जो हमने परसेंटेज यहाँ लिख के रखा है। इसमें से आपके ऊपर मान लिया कि 45% आपका है हाई स्कूल में, तो गुणांक मेरिट आप कैसे बनाएंगे। इसमें जैसे कि 45 का अगर हम गुणांक मेरिट निकालना चाहें तो इसके लिए क्या करना होगा कि 45 आपको यहाँ पर देखेंगे कि 45% आपका मार्क्स है और इसको आपको डिवाइड करना होगा, यहाँ से आपको 10 से इसे भाग देना होगा। 10 से जब इसे भाग देंगे तो इसका जो गुणांक बनकर आएगा वो बन के आएगा 4.5, 4.5। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि अगर आपकी 45% मार्क हैं तो आपका जो है 45 का 4.5 यहाँ पर जो है गुणांक मेरिट बन करके आएगा। यदि आपका अंक 60% है तो यहाँ पर जो है हम 60 को यहाँ से डिवाइड करेंगे, देख पाएंगे कि 10 से, यहाँ से 10 से आपको इसको भाग देना है और जब 10 से इसे हम भाग देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 6। यहाँ पर आपका जो है गुणांक मेरिट 6 बन के आएगा। इस तरीके से आप जैसे कि 65% अगर आपके मार्क्स हैं तो जब 10 से हम इसे डिवाइड करेंगे तो 6.5 आपके मार्क्स बन करके आएंगे। इसी तरीके से अगर आपका 70% है, 70% का अगर हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर आपका 7 अंक यहाँ पर बन करके आएगा। गुणांक मेरिट जो होगी 7 बन करके आएगी। 80 के लिए आपका 8 आएगा, 90 के लिए 9। इस तरीके से आप लोग हाई स्कूल का अपना जो है यहाँ से गुणांक मेरिट निकाल सकते हैं। ठीक उसी प्रकार से आपको इंटरमीडिएट में देखना है। जैसे अगर आपका फोर फोर्टी फाइव परसेंट है तो 45 को अगर हम डिवाइड करेंगे जैसे हमने हाई स्कूल में किया है, इस प्रकार से आप लोग अपना हाई स्कूल का, इंटर का और ग्रेजुएट का सब में आपको 10 से डिवाइड करना है। जैसे 45 का आप 10 से भाग देंगे तो 4.5 आएगा। 60% को अगर हम डिवाइड करेंगे 10 से तो यहाँ पर 6 अंक आएंगे। 6 5 यहाँ पर दिया गया, 65 का 6.5 आएगा, 70 का यहाँ पर 7 अंक मिलेगा आपको, 80 के लिए 8 मिलेगा, 90 के लिए 9 अंक यहाँ पर गुणांक के आधार पर निर्धारित किए गए हैं। तो इस प्रकार से आप लोग टोटल अपना निकाल सकते हैं। जैसे मान लिया कि आपका 70% हाई स्कूल में है 80 परसेंट इंटरमीडिएट है और आपका जो है 65 परसेंट अगर आपका ग्रेजुएशन में है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सात सात अंक आपको हाई स्कूल से मिलेंगे, प्लस आठ आपको इंटरमीडिएट से मिलेंगे और यहाँ से 6.5 अंक जो आपको होंगे वो ग्रेजुएशन से मिलने वाले हैं। तो हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन इस प्रकार से आपको अंक मिलेंगे। यहाँ से आप इसको जोड़ सकते हैं सेवन, एट और 6.5 इक्वल आपका यहाँ पर जो होगा वो मेरिट बन करके यहाँ पर आ जाएगी। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं। यदि आपका पोस्ट ग्रेजुएट होगा तो पोस्ट ग्रेजुएट के लिए मान लिया आपने पोस्ट ग्रेजुएट में 50 अंक यहाँ पर 50 परसेंट अंक प्राप्त किए हैं तो यहाँ पर आपको 6.5 के बाद में यहाँ पर आपको 5 भी जोड़ देना है इसमें। 5 यहाँ पर हम जोड़ देंगे, 5 को यहाँ जोड़ देते हैं तो इस प्रकार से जो टोटल बनेगा वो आपकी गुणांक मेरिट होगी। यदि आप मान लेते हैं किसी कैंडिडेट का जिसके पास सिर्फ हाई स्कूल इंटर ही है तो उसके पास में आठ और सात अंक यहाँ मिलते हैं, अगर सत्तर और अस्सी परसेंट है तो यहाँ से आप देखेंगे कि इसका पंद्रह अंक यहाँ मिल रहा है, पंद्रह अंक यहाँ प्राप्त होंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि जिसके पास में जितना ज़्यादा क्वालिफिकेशन होगी उसी के अनुसार उसको अंक ज़्यादा मिलने वाले हैं। यदि अगर कोई इंटर तक ही है तो उसके अंक बहुत कम बनेंगे, ग्रेजुएट में है तो उसके भी अंक जुड़ेंगे, पोस्ट ग्रेजुएट है तो उसके भी अंक जुड़ेंगे। तो इस प्रकार से मेरिट हाई जाएगी। जिनके पास में डिग्रियां ज़्यादा होंगी उनको चांसेस ज़्यादा हैं, और जिनके पास इंटरमीडिएट होगा, अगर मान लेते हैं इंटरमीडिएट है और कोई अभ्यर्थी उस ब्लॉक में आपके यहाँ जो वैकेंसी निकली है आपके केंद्र में अगर कोई आवेदन नहीं करता है इंटरमीडिएट के ऊपर तो आपके चांसेस ज़्यादा होंगे। इस प्रकार से merit list को तैयार किया जाएगा। जहां पर ज़्यादा अभ्यर्थी हो जाएंगे, ज़्यादा क्वालिफिकेशन वाले हो जाएंगे, तो वहां पर जो कम डिग्री वाले अभ्यर्थी हैं, जैसे आप लोग महिलाएं जो भी हैं, आपकी मेरिट कम होगी तो आप वहां बाहर हो जाएंगी। इस प्रकार से आप लोग अपने मेरिट को चेक कर सकते हैं। अगर आपकी कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।